Hello friends, आज मैं गुलदाउदी मतलब शेवंती के पौधों पर एक बार फ्लावरिंग होने के बाद में उसी मौसम में दोबारा फ्लावर्स पाने के लिए क्या करना है यह बताने वाली हूँ। तो आप मेरा वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए। मैं Neelam, Neela's garden से। जो मैं फ्लावर्स आपको बताने वाली हूँ गुलदाउदी के, वो अक्टूबर महीने में खिले वाले हैं और ये मेरे गुलाब के पौधे हैं। इसकी मैंने कटिंग की थी, सॉफ्ट प्रूनिंग की थी। एक बार फूल खिल गए थे, उसके बाद सूखने के बाद में मैंने इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग कर दी थी, तो ये पत्तियाँ वापस से आ गई है। फ्रेंड्स, मैं जब भी फूल सूख जाते हैं तो उसकी सॉफ्ट प्रूनिंग कर देती हूँ। मौसम कोई भी हो उसमें फिर भी मैं उसकी प्रूनिंग कर देती हूँ तो पत्तियाँ बहुत अच्छी आ जाती हैं, फिर कलियाँ भी आने लगती हैं। ये मेरे गुलदाउदी का कलियों से फूलों से भरा हुआ पौधा 19 अक्टूबर को मैंने इसका वीडियो बनाया था। गुलदाउदी के फूल एक महीने तक का पौधे पर वैसे ही फ्रेश बने रहते हैं, उसके बाद में ये सूखने लगते हैं। सितंबर में इसकी कलियाँ आना शुरू हो जाती हैं और कभी-कभी मार्च अप्रैल तक भी इसमें फूल आते रहते हैं। तो एक बार फ्लावर सूखने पर दोबारा हम उससे कैसे फ्लावर फ्लावरिंग लें पौधे से, तो यही मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। एक दो महीने पहले मैंने शेवंती के प्लांट की ऐसी पौधे की कटिंग कर दी थी। अभी अक्टूबर महीने में देखिए कितनी सारी कलियाँ इसमें आई हुई हैं। मैंने आठ महीने पहले गुलदाउदी पर ही एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें गुलदाउदी की केयर care tips, propagation, उस पर कौन-कौन से कीड़े लग सकते हैं और उसका उपाय क्या है, वो वीडियो अपलोड किया था। उसका लिंक मैं आपको डिस-, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वो ज़रूर देखिए। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ कि गुलदाउदी पर उसी एक ही मौसम में दोबारा फूल कैसे लें। तो फ्रेंड्स, जब ये फूल सूख जाते हैं तो इसको सिर्फ पिंच ना करें, इसकी चार पाँच इंच bottom से कटिंग छोड़कर बाकी पूरा उसको काट दें। और कटिंग करने के लिए आप जो भी टूल्स इस्तेमाल करें उसको अच्छी तरह से स्टेरिलाइज कर लें, साफ से या कोई भी एंटीफंगल पाउडर से उसका पेस्ट बना के अच्छी तरह से पानी में उसके उस टूल्स को स्टेरिलाइज कर लें। चार पाँच इंच छोड़कर bottom से कटिंग करने के लिए मैं इसलिए कह रही हूँ कि इसकी जड़ से, इसके साइड से नए नए पौधे ग्रो होते रहते हैं। वो मैं आपको बताऊंगी। जड़ में से एक पौधा निकला हुआ है मेरे इसमें, वो मैं आपको निकाल के बताऊंगी। फ्रेंड्स, जब इस पर नई ग्रोथ आती रहती हैं और ऊपर से जो नई न्यू शूट्स निकलती हैं, नई ब्रांच निकलती है, उसको भी आप दो तीन तीन इंच का भी, दो इंच का भी काट के मिट्टी में दबा देंगे तो वो प्लांट्स ग्रो कर जाता है। ग्रो किए हुए प्लांट की रूट भी मैं आपको बताऊंगी इसी वीडियो में, आप देखते रहिए मेरा वीडियो अंत तक।
और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए, उसकी जानकारी पसंद आए तो आप लाइक शेयर ज़रूर करिए। आपके जो प्लांट्स लवर्स हैं उनको भी शेयर ज़रूर करिए अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को। और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करके बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाइए। ये देखिए मैं इसको अभी कटिंग कर रही हूँ इसकी। फ्रेंड्स, जो कटिंग की हुई स्टेम्स रहती है, ब्रांचेस रहती है, उसमें इस तरह की जो नई ब्रांच निकलती है उसको भी आप कट करके मिट्टी में दबा देंगे तो वो भी बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर जाती है। और ये साइड से नीचे से मिट्टी में नई ग्रोथ निकलती है, उससे पूरा गमला आपका कवर हो जाता है। ये देखिए इस तरह से इसको मिट्टी में दबा दें। और मिट्टी में दबाने के पहले ध्यान रखिए मिट्टी की गुड़ाई अच्छी तरह करके उसमें एंटीफंगल पाउडर और फर्टिलाइज़र वगैरह अच्छी तरह से मिक्स कर दें। और इस पे शेवंती पे फ्रेंड्स एफिड या दूसरे प्रकार के मावा वगैरह के कीड़े भी लगते हैं जो पत्ती के पीछे चिपके हुए रहते हैं, वो भी मैं इसमें लगे हुए हैं, बताऊंगी आपको। ये देखिए ये ग्रो की हुई मैंने दो इंच की दवाई थी उसमें रूट आ गई है, तो इस तरह से रूट भी आ जाती है। और इस तरह से ये देखिए ये साइड से ये कटिंग की थी, उसके साइड से नई ग्रोथ निकली हुई है। तो इस तरह से नई ग्रोथ निकल निकल के पूरा गमला कवर कर लेता है शेवंती से। और जब उसमें फूल आते हैं बहुत सुंदर लगता है। इसमें गुड़ाई करके आप एंटीफंगल पाउडर भी मिला दीजिए और नीम खली हो आपके पास वो भी वो भी फर्टिलाइज़र काम करती है और एंटीफंगल का भी काम करती है। वुड ऐश हो तो वो भी आप मिला दें। ये देखिए मैंने बताया था ना रूट से भी है इस तरह से नई ग्रोथ निकलती जाती है अंदर से। फर्टिलाइज़र में आप cowdunk का अच्छी तरह से सूखा हुआ manual मिला दें या Warmi compost भी मिला सकते हैं, या अगर रासायनिक में डीएपी आप डाल रहे हैं तो उसका पॉट की साइज़ के हिसाब से तीन चार दाने से लेकर सात आठ दाने तक आप डाल सकते हैं। और पॉट में जो भी ऐसे जंगली घास वगैरह हो उसको, जंगली पौधे हों उसको निकाल दें, क्योंकि वो बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं और सब मिट्टी की न्यूट्रिएंट्स लेके एनर्जी सब ले लेते हैं, तो पौधे की ग्रोथ कम हो जाती है। ये देखिए इस तरह से ये कीड़े फंगस वगैरह लग जाती है। तो इसमें आप नीम ऑयल का लिक्विड डिटर्जेंट डालकर एक एक लीटर पानी में एक चमची नीम ऑयल और आधा चमची लिक्विड डिटर्जेंट पाउडर डाल के अच्छी तरह से मिक्स करके उसको प्लांट पे अच्छी तरह से ऊपर से नीचे तक पत्ती वगैरह पे मट्टी में भी अच्छी तरह से स्प्रे कर दें। या फिर साफ पाउडर भी आप पानी में मिलाकर, जो एंटी फंगल fungicide पाउडर आता है उसको भी पानी में मिला के आप स्प्रे कर दें तो उसे कीड़े नहीं लगेंगे। न्यू शूट आती है, न्यू शूट्स रहती है, उस पर एफिड बहुत जल्दी लगता है। काले रंग का होता है वो, मट्टी के कण जैसा लगता है वो रहता है वो बहुत जल्दी, और उस पर जब एफिड लगता है तो चींटियाँ भी बहुत आ जाती हैं। अभी देखिए आपको इसमें भी चींटियाँ आगे मैं दिखाऊंगी, मिट्टी में भी घूमते हुए दिख रही हैं, और पॉट के नीचे भी जब नमी रहती है वहाँ पे भी चींटियाँ या स्नेल वगैरह बहुत आ जाते हैं। इसलिए fungicide पाउडर आप स्प्रे करते रहें और वहाँ पे छिड़कते भी रहें। पॉट के नीचे भी नमी ना आ पाए इसका भी ध्यान रखें। और जब ये कीड़े लगते हैं तो पत्तियाँ भी ऐसी ब्राउन हो, हो जाती हैं, पीली हो जाती हैं और सूखने लगती हैं। अभी वैसे तो अगर इसमें कीड़े नहीं लगे होते तो मैं इसको पत्तियों को खाद के काम में ले लेती थी, पर अभी इसमें कीड़े लगे तो मैं इसको फेंक दूँगी। इस तरह से मैंने इसमें fungicide पाउडर पानी में डाला है और वो स्प्रे कर रही हूँ अच्छी तरह से। इसमें कटिंग करके ऊपर से मैंने bottom से कटिंग करा है तीन चार इंच छोड़ के, और जो कटिंग की हुई थी उसमें जो सॉफ्ट कटिंग थी वो मैंने मिट्टी में लगा दी है। इसका अपडेट भी मैं आपको देने वाली हूँ। फ्रेंड्स, वैसे तो मैंने ये वीडियो 19 दिसंबर को ही बनाया था, पर मेरे घर में कुछ गेस्ट आ गए थे, उसके कारण मैं इसको अपलोड नहीं कर पाई हूँ, कर पाई थी, तो अभी मैंने, मैं अपलोड कर रही हूँ। आप ये मेरा वीडियो ज़रूर ज़रूर देखिए। इस तरह से fungicide पाउडर इसमें डाल के मैंने पूरे प्लांट पे स्प्रे कर दिया था, क्योंकि उसमें मेरे थोड़े वो insects लग गए थे, कीड़े लग गए थे उसमें, इसलिए मैंने fungicide पाउडर इसको डाल के स्प्रे कर दिया। आपके पास गौमूत्र हो तो वो भी आप इसमें थोड़ा मिक्स कर सकते हैं। पॉट के नीचे पानी, हम जब पानी देते हैं तो एक्स्ट्रा पानी जो अनरिक्वायर्ड पानी रहता है वो जो ड्रेन होता है, पॉट के नीचे नेचुरली नमी आ जाती है, मिट्टी भी थोड़ी निकलती है। इसके लिए आप क्ले ठिक्कर रख के, जो मिट्टी के गमले के ठिक्कर रहते हैं उस पर आप पॉट रखेंगे तो नमी नहीं रहेगी, वहाँ से पानी सूखते जाएगा। मेरे प्लांट तीन चार साल पुराने हैं और जो मैं इसका फूलों का वो दिखा रही हूँ वो भी लास्ट ईयर का है। लास्ट में भी जो फूल आपको दिखेंगे इसके गुलदाउदी के, वो मेरे लास्ट ईयर के हैं। और स्टार्टिंग में जो मैंने फूल दिखाए थे वो इसी ईयर के हैं। तो आप मिट्टी में भी थोड़ा थोड़ा गुड़ाई करते रहें। अब गुड़ाई करने के लिए क्या होता है, कभी कभी पूरा ये कवर हो जाता है, गमला जो पॉट है पूरा कवर हो जाता है, तो गुड़ाई हम कर नहीं सकते हैं। फिर भी जहाँ जहाँ से जगह हो वहाँ वहाँ से उसकी गुड़ाई करके Warmi compost या गोबर की खाद या डीएपी या आप सरसों की जो लिक्विड खाद रहती है वो विंटर में आप दे सकते हैं। सरसों की लिक्विड खाद का भी मैंने वीडियो अपलोड किया है, उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूँगी, वो भी आप बना के आप इसमें लिक्विड खाद भी दे सकते हैं। क्योंकि ये पूरा कवर कर लेता है तो जो हम सूखी हुई खाद जो देते हैं उसको जगह नहीं रहती है, तो लिक्विड खाद भी हम दे सकते हैं। और जो खाद देना है वो हम बीस पच्चीस दिन में थोड़ी देते रहें उसकी भी।
तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट्स करके ज़रूर ज़रूर बताइए मुझे। ये देखिए, चींटियाँ ऐसी हो जाती हैं पॉट के नीचे। मैंने पॉट सरकाया है तो इतनी चींटियाँ हो रही हैं। मिट्टी में भी देखिए आपको चींटियाँ दिख रही होंगी और स्नेल्स भी दिख रहे होंगे। जहाँ स्नेल आते हैं ना, वहाँ चींटियाँ आ ही जाती हैं। तो इसलिए आप fungicide पाउडर का इस्तेमाल करें। अब मैं आपको एक टिप देने वाली हूँ चेहरे के लिए। दूध या क्रीम में नींबू का रस मिलाकर चेहरे और गर्दन पर हल्का हल्का मसाज करके धो लें। यह ब्लीचिंग का काम करता है, यानी जो हम क्लिनजिंग मिल्क से साफ़ करते हैं तो क्लिनजिंग मिल्क ना लेके इस तरह से हम साफ़ करेंगे तो चेहरा एकदम साफ़ हो जाता है हमारा। फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियोस देखते हैं, अंत तक ज़रूर देखिए। ये कटिंग मैं सब फेंक दूंगी क्योंकि इसमें insects लगे हुए हैं, कीड़े लगे हुए हैं, इसलिए इसको मैं खाद के रूप में नहीं अपनाऊंगी। तो आप मेरे वीडियोस देखते हैं, कमेंट्स करते हैं, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के और आप वीडियो देखते हैं और सब देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद।